ना गैस जलाने का झंझट, ना ही आपको यहाँ पर चाशनी बनानी है। बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत ही स्वादिष्ट हम pede बना करके तैयार करेंगे। एकदम मुँह में घुल जाने वाले pede बन करके तैयार होते हैं। अभी navratri के व्रत शुरू होने वाले हैं तो navratri में भी आप इसे बना करके खा सकते हैं। पाँच मिनट में बन जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें यहाँ पर सबसे पहले एक बड़ा बर्तन लेना है और एक कटोरी हमें यहाँ पर लेना है नारियल का बुरादा, यानी कि डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर। ये मैंने घर का लिया है, आप चाहें तो बाज़ार का भी ले सकते हैं। अब जितना हमने यहाँ पर नारियल का बुरादा लिया था, हमने एक कटोरी लिया था, तो आधी कटोरी हमें यहाँ पर चीनी डाल देनी है। चार से पाँच हम यहाँ पर डालेंगे काजू। मेजरमेंट के लिए आप किसी भी कटोरी या फिर कप से नाप ले सकते हैं। दो चम्मच हमें यहाँ पर ऐड कर देना है मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, तो मैंने यहाँ पर अमूल का लिया है। अब हमें लेना है ग्राइंडिंग जार और सारे मिश्रण को ग्राइंडिंग जार में डाल देना है और डाल करके हमें बिल्कुल बारीक पीस करके तैयार कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल बारीक हमने यहाँ पर पाउडर बना करके तैयार कर लिया है। अब इसको वापस से हमें बाउल में डाल देना है। अब फ्लेवर के लिए हम यहाँ पर ऐड करेंगे इलायची का पाउडर। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पर इलायची का पाउडर डाल दिया है। आप चाहे तो यहाँ पर साबुत इलायची को भी डाल सकते हैं। जब आप ग्राइंडिंग जार में इसको पीसेंगे तो साथ के साथ भी आप यहाँ पर पीस करके डाल सकते हैं। अब हमें दो से तीन चम्मच के करीब यहाँ पर दूध डाल देना है। तो मैंने फ्रिज का यहाँ पर ठंडा दूध लिया है और इस तरह से हमें यहाँ पर इसका एक डो लगा करके तैयार कर लेना है। तो हमें यहाँ पर ज़्यादा दूध नहीं डालना है, तो थोड़ा-थोड़ा करके डालें आप, एक से दो चम्मच डालें। अगर आप यहाँ पर ज़्यादा दूध ऐड कर देंगे तो हमारा जो डो है वो लग नहीं पाएगा, बिल्कुल पतला हो जाएगा। तो इस बात का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें इसका एक टाइट सा डो लगा करके तैयार कर लेना है। अब हमें यहाँ पर हाथों पर हल्का सा घी लगा लेना है, देसी घी। तो इस तरह से घी लगाने के बाद अब हमें यहाँ पर थोड़ा सा पोर्शन लेना है और छोटे-छोटे हमें यहाँ पर pede बना करके तैयार कर लेने हैं। आप साइज़ यहाँ पर अपने हिसाब से रख सकते हैं और शेप भी आप यहाँ पर अपने पसंद के दे सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। तो मैं यहाँ पर इस तरह से गोल गोल pede बना करके तैयार कर रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, कितनी जल्दी से pede बन करके तैयार हो जाते हैं और आप एक बार इसको खा कर देखिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। बच्चे हों या बड़े हों, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं और फास्ट में तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे रहते हैं। दो pede भी अगर आपने खा लिए तो पूरा दिन आपका पेट भरा भरा रहेगा और एनर्जी फील करेंगे।
तो इस तरह से सारे pede हमें यहाँ पर बना करके तैयार कर लेने हैं। तो बाकी के सारे पेड़ों को भी मैं इसी तरह से बना करके तैयार कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपना प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe ज़रूर करें और मेरे पेज को फॉलो करें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में शेयर करें। तो लीजिए फ्रेंड्स, मिनटों में इतने सारे pede हमारे बन कर के तैयार हो चुके हैं। तो अब हमें यहाँ पर करनी है इनकी गार्निश। तो मैं यहाँ पर गुलाब की पत्तियों से कर रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर अपनी पसंद के किसी भी ड्राई फ्रूट से गार्निश कर सकते हैं। तो आप एक बार इस तरीके से ज़रूर बना करके देखिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। और इन पेड़ों की सबसे ख़ास बात ये है कि ये बहुत ही जल्दी से बन करके तैयार हो जाते हैं। पाँच मिनट भी नहीं लगती इनको बनाने में, तो इंस्टेंट हमारे pede बन करके तैयार हो जाते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको तोड़ करके दिखा देती हूँ, बिल्कुल सॉफ्ट एकदम मुंह में घुल जाने वाले pede हमारे बन करके तैयार हुए हैं। तो एक बार आप इस तरीके से ज़रूर बनाएं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।